आप सभी का स्वागत है आईए कारिकम को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं आज का सुविचार मित्रों शांत और सुखी रहने के लिए एक उबाय भी है वह है अपने आपको सही तरह से समझदा हम किसी से कॉंपटिशन ना करें अपने आपका आकलन करें उस आकलन के नरू हम अपने कारियों को करना शूरू करें और शांत रहना शूरू करें आपकी शांती आपकी सहजता आपकी सफलता कब बन जाएगी आपको पता ही नहीं पड़ेगा अब देखते हैं आज का पंचांग है चार जून 2019 मंगलबार का दिन है म्रगशी राज नक्षतरत तिती है अब देखें कि दिन कैसा रहेगा पहली राशी मेश मैंस राच्जिल व्यक्तियोंगे आज दिन अच्छा है लेकिन आज कहीं न कहीं किसी काम को लेकर आप पन्फ्यूज बीए काम करें या ना करें आपको काम करना है पका मान कर चलें वही कारी होगा जो आप नहीं चाह रहे हैं इसलिए जो काम आथ मे हैं उस काम को कर डालें अधिक चिंतन नहीं करें आज आपको लाब मिलेगा हनुमानी जी की क्रपा से ब्रशब राशेल व्यक्तियों का समय अच्छा है लेकिन कहीं न कहीं आप पुरानी किसी समस्या को लेकर अंतर द्वन्द में फसे हुए हैं उस समस्या से आपको बाहर निकलना होगा नया चिंतन करना होगा जो नुक्सान हुआ हुआ भविश्मी नुक्सान ना हो इसका प्लानिंग कर डालें आप सफल हो रहे हैं और आज की सफलता के लिए थोड़ा सा दही अवश्काएं मितरन राश्यल वक्तियों के लिए आज दिन यात्राओं बाला हैर यात्राएं आपकी सफल होगी और विश्यसकर आज थोड़ा सा दान करते हैं तो और भी अच्छे फलों की प्राप्ति होगी आपकी मेहनद भी रंग लाएगी आपका चिंतन भी रंग लाएगा करक राशियल व्यक्तियों के लिए लाब भी मिलेगा तनाव भी कम होगा और मदद भी मिलेगी आप बेरती ही चिंतित हो रहे हैं जब 11 बजेंगे सब कुछ सफल होना शुरूगा सायंकाल अनन्द के साथ ब्यतीत होगी मातर कारे करना शुरू कर दें सफलता मिल जाएगी बगवान शुरू की आराद न करें सेराशियल व्यक्तियों का दिन बहुत अच्छा है आपके प्रयास सफल हो रहे हैं बिशेस कर नोकरी, धन और जिन लोगों के काम पेड़ने हैं उन से सम्मंदित कोई भी एक कारिया आज आपका सफलू का मन पसंद रहेगा कन्या राशियल व्यक्तियों पर मंगल की आज बिशेस कर पाए है उत्सा गजब का है लेकिन उसके हम रूप आप काम नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि मंगल उत्सा ही तो बना देता है लेकिन काम करने के लिए बुद्ध की आवशक्ता होती है और उसलिए वगवान स्री गणेश जी के आराद न करें मंगल बुद्ध का कॉममिनिसन बनेगा सफल्ता अवश्च मिलेगी तो लाराशियल वक्तियों के लिए सहीयों को अच्छे हैं आपकी मेहनद भी रंग लाएगी और आज आपकी धनकी कमी भी पूरी होगी कुछ काम आप ब्यक्तिकत करना चाहते हैं कुछ काम दूसरे के थूराज करना चाहते हैं तो आज ब्यक्तिकत काम सफल होंगे दूसरे के द्वारा कराय हुए कारी सफल नहीं होंगे बश्चिक राशेल व्यक्तियों का समय अच्छा है लेकिन कहीं ने कहीं आप छोटे से तनाव में हैं उस तनाव से दूर रहने के लिए गहरी सांस लें उस तनाव से मन अटा कर आज जो काम हाथ में है उस पर मन लगाएं मन भी लग जाएगा तनाव भी आपका दूर हो जाएगा धनूर राशेल व्यक्तियों के लिए समय अच्छा रहेगा खुश कबरी मिलेगी तनाव कम होगा विशेसकर जो काम हाथ में है वह कारे बहुत जल्दी संपन होगा हो सकता है दो उपर में कहीं न कहीं गूमने जाने का उसर भी प्राप्त हो जाए मकर राशेल व्यक्तियों को आज शत्रु अंता योग बन रहा है प्रति दंदियों पर आज आप भारी पड़ेंगे प्रति दंदियों से लाब भी कमाएंगे और कुछ नए दोस्त भी बनाएंगे जो भविश के लिए शुब होंगे आज नए दोस्त बनेंगे उन्हें मिठाई खुद खिलाएं कॉम्ब राशेल विक्तियों का समय अच्छा है लेकिन थोड़ा सा दीमा है धनकी आज कमी है लेकिन काम आपका आज नहीं रुक रहा है तो आप दीमे दीमे कारे करें सफल होंगे हनुमानी जी की दर्शन अवश करें मिठाई राशेल विक्तियों आज अपने काम तो नहीं कर पाएंगे दूसरे के काम करते रहेंगे उसी में आप प्रसन रहेंगे तो दूसरे के काम को ही आप प्रात्मिक तद्यद है बेहतर होगा और भी अच्छा आपको लगेगा तनाव भी आपका कम होगा मित्रो यह था आपका देनिकराशी पल अब देखते हैं आज का रामबान मित्र कईवार में आपको बतलाता हूँ कि आप लाल रुमाल रखें, लाल पुष्प रखें, पीला रुमाल रखें, सफेद शर्ड पहने इनके कहीं न कहीं माइने उस दिन उस तारीक के नसार होते है जब हमारा कोई कारे स्मूथ चल रहा हो तो सफेद वस्तरों को प्रात्मिकता दी जाती है और जब कोई कारे हमें करवाना होता है किसी के माध्यम से तो पीले रंगों को मानने तदी जाती है तो आज के दिन आप पीले रंग का रुमाल अपने साथ रखें यदि कोई कारे आपका अटक रहा है तब तो आपका वह कारे संपन हो जाएगा अब आप मुझे अग्यादी जीए कल पुनहे भेंटो की नमस्कार